नमस्कार साथियों आज का विश्या है अपना पैरेंटल केर इंद फिशेज बहुत मैदपून टोपिक है बीए सी पार थड़ की पेपर फैस्ट के लिए उसके अलावा यह हमेसी फिश वाले जिवाले बच्चों के लिए भी उतना ही मैदपून है तो शुरू करते हैं पैरे इसको पूरा दिखेंगे डाइग्राम सबसे पहले पैरेंटल केर का मतलब साथियों पर ज्यानते हैं कि पैरेंट्स के द्वारा माता-पिता के द्वारा अपने बच्चों या अंडों की सुरुक्षा करना जब तक कि वह सेल्फ डिपेंडिंग नहीं हो जाते हैं पैरेंट यानि पैरेंट्स के द्वारा अपने अंडों या बच्चों की देख बाल करना जब तक की वह सेल्फ डिपेंडेंट नहीं हो जाता है पैरेंट्ल केर जो होता है बहुत में पहुत सारे परानी में एडवांस प्रकार का होता है और मनुष्य में आते आते यह सब से एडवा कि मचली के अंदर अब देख रहे हैं आपन तो के और सफीश के अंदर भी प्रेंटल के 500 पाया Ćता है मचली'मे zij ज़स्ता आए वह मेल के द्वारा की यती है को दोरा चुछ जब हod OUTा है आता है आपन प्रेंटल के भरीभाशण लिकेंगे उसके बाक्रेंध की प्रकार स्वesar होता है क्या該न रहते हैं क्या word city ऊहने दिखिनगी चार केटगरी बनाएंगे तो रहँ सबसे पहले class species 그렇죠 which भीन डिश्ट ऐसी मचलियां जो तो से दूसरी सिट्विज बृट नहीं बनाती है और तीसरा विवी पेरेटी या जरायुस्ता और चोता है कैर ओर केरिंग ऑफ यह तो पहली के टेगरी है पेले एदिंग का पहले प्रकार सब्सकुलर ना पहली नेश्टे से कुछ आगे साथां यहा पर ऐग्जाम्पल वह महत्त हूं रहेंगे जो और इड्जामपल में भी जहां तक हो साइंटिफिक नेम रहेंगे तो मेल करता है परणे पहले डालेंगे क्या सर्कुलरनेस्ट यानि ब्रत्ताकार कौश्मला बनाता है यह डायग्राम भी बनाऊंगे जोती है यह बनाता है पानी के अंदर इसके अंदर और जिआंघ इनको फटलाइस कर देता है और तब-तक देव बाग करता रहता है जब तक बनाएगा और इसमें अंदे देगी तो इस प्रकार का होगा दूसरा है बेसिन से नेश्ट होता है डाटर फिस्ट में इसका एक्जांपल लिखेंगे डाटर फिस्ट जो होती है यह प्रॉपर प्लेस्ट पर एक एक्वाटिक प्लांट के द्वारा एक बेसिन से नेश्ट बनाती इससे डॉमीन कहते हैं पत्यों के द्वारा और फोई एक फिमेल डाटर इसके अंदर आकर अपने अंड़े देदेखती है और इसमें फटिलाइश्ट होगा तो दूसरा देखा था पहला सबुनर से दूसरा बेसिंट से सबसे इंपोर्टेंट है ब नेकरति से यह सब्सक्राइबंतों चनारं जर्ण yellता है उनके द्वारा जैसे फक्षी जो होते हैं यह बनाते हैं थै तो फ्लिटिलाजन होता है तो तीसले कैटेगरी इंगे स्टिकल बैंटफिस्अuda प्लांट्स के द्वारा एक फ्लोटिंग नेश्ट बनाती है जो पानी में त्यारता रहेगा उसके उपर अपने अंडे दी जाते हैं मेल और फिमेल के द्वारा तो चोथी केटेग्री हो जाएगी फ्लोटिंग नेश्ट पहली सर्कुलर दूसरी बैराल शेप्ट दूसरी जो वो बैसी त्रीश्ट बैराल शेप्ट और चोथी फ्लोटिंग नेश्ट यह चारों यह सी मचल्यों के जाते हैं जो नेश्ट बिल्डिंग करती है पांच वारो जो खट्डा होता है जैसे चुए खट्डे करते हैं वैसे कुछ मचलिया होती है जमीन के अंदर बना देती है और उसमें अंडे देती है और उनसे जब तक की चोटी मतली या लार्वा वह नहीं होंगे वह बाहर नहीं आज रहेंगे जब तक इससे बाहर नहीं निकलेंगे तो यह प्रकार का एंडिमी से प्रोटक्शन के लिए हो गया बहुत अच्छा एक्जांपल आपने यूट्प प्रिट के अंदर अपने फटिलाइट एक देती है और इसे बड़े अंडे होते हैं इनको अगर इसे करेंगे तो इनमें से अफ्रीकन लंगफिस बाहर आएगी तो इसके अंदर जमीन के अंदर बड़े-बड़े लड़ू जैसे अंदर दबाके रखती है कि फ्लोटिंग नेश्ट पहले देखी चुके हैं फॉमी नेश्ट कुछ मचलियां जो होती है जैसे बेटा यह में जो होती है यह पाणी के जाग के द्वारा फ्लोटिंग नेश्ट बनाती है और इनके अंदर चिपके रखते हैं तो यह फ्लोटिंग नेश्ट हो जाएगा अब आती है पहली के पांच शे प्रकार लिखने उसके बाद फिसी स्पीशी जू विच डू नोट बिल्ड ने जो गॉंचला नहीं बनाती है किसी और प्रकार से पैरेंटल केर करती है तो इसमें पहले के टिकरी लिखेंगे डिपोजिशन ऑप एग्ज एड़ सुटेबल पल बहुत सारी मसलियां जो होती है अपने अपने एक पर्टिकुलर मास्ट पर देती है जैसे परश्या फ्लेशन इपोजिशन ऑप एग्ज इंदर सर्विशेज और पानी के अंदर जो कॉरल ड्रिक्स होती है वह सब सूटेबल प्लेस होता है वहां पर अपने अंडे देना ज जया लिए जो होती है यह अपने अंडे शेल के उपर देती है तो सूटेबल प्लेस पर अपने तैना तुसरा है डिपोजिशन एग in the fish body डूसरा सबसे अच़ा तरीका ही है वह अपने अपने पीबोडी के उपर ही प्रीश की बोडी के उपर ही चिपका दो ताइगी पेरे on-book05 अपने मुह में रखती है मचलियव को क्या कह एंगे मास ब्रीडर मजब्ध करते हैं तो अपने मुह में दबाते हैं इनको माउथ ब्रूडिंग फिस्ट कहते हैं तिलाप यह होते हैं या औरियो प्रॉमिस इसका दूसरा नाम है मौजंबिकस है यह परेंडल क्यार करती है माउथ के अंदर और फिमेल जो होती है लेकिन इसमें अपने अंडे माउथ में रखती है कि दूसरा है अटेज्मेंट ओप विद बॉनी हुक्स जो इनके सीर होता है या हुक्स होते हैं महां पर अपने अंडे जेदी जाए पहला ता माउथ के अंदर यह अटेज्मेंट ओप विद बॉनी हुक्स इसका एग्जाम्पल होगा आश्ट्रिलियन कुर्तस अटेज्ट मा इसका सिर यहां पर प्रोजेक्शन होता है यहां पर चिपका लिये जाते हैं ताकि अपने इंटिमान्डों की रक्षा कर सके तीसरा है फॉर्मेशन ओप इंटेग्युमेंट्री कप्स कुछ मतलियां जो ती है उसके अंदर तोचा के अंदर छोटे-चोटे कप्स पाए जा इसके अंदर फिमेल टांसपर एक इंटू पाउच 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 किस पर पाए जाएगा में में पाए जाएगा हिपोकेंपस के अंदर और उसके अलवा आगे अपने देखेंगे कुछ मतलियां जो होती है वीडी पेरस भी होती है अब गये अजब कुछ मतलियों के अंदर यह डाइग्राम अना आपको मर्मिट पाउच चो जो अलगलग शेप के होते हैं यह समूद्री खर्पत्वार होती है इनके ऊपर चिप विच आप जो अंडवाईनी होती इसके द्वारा सिक्रेट किया जाते हैं और यह प्लांट के उपर चिपका दिये जाते हैं इसके द्वारा उन इन से जब तक की बच्चे नहीं आ जाते हैं और यह देखा गए कि शार्प से होती है के अंड जो होते हैं इस कंडिशन में ही कार्णिवारस होते हैं वह दूसरे जो ब्रून अगर एक से जादा होते हैं तो उनको खा जाते हैं यह डाइग्राम भी बनाना एक्जाम्पल लिखना शार्प और रेज सबसे बेश्ट है बीवी पैरेटी तीसरी केटेग्री थी पहले थी नेस्ट बीडिंग दूसरी सुटेबल प्लेश पर अंडे देना थी बीवी पैरेटी कुछ मसलियां जो होती है वह वीवीपैरस होती प्रकार क्या निकलता है कि मचलियों के अंदर चार प्रकार की डाइवर्सीटी पाहे जाती है जिन से वह पैरेंटल केर करती है अपने अंदों और यंग वंस की ताकि उनकी मौटिलिटी रेट कम हो और उनको ज़्यादा ज़्यादा प्रोटक्शन दिया जाए कुछ मज़ए ऐसी है जो पैरेंटल केर नहीं करती है बट दे लेग एंदर चाहिंट शेपर प्लेस इंदर और यह आपको एक्जाम्प में लिखने हैं सारा कि किस प्रगार मचलियों में पैरेंटल केर होता है विड डायग्राम और विड एक्जाम्पल धन्यवार